बेमेतरा जिले के बेरला ब्लॉक में स्थित एक बारूद फैक्ट्री में विस्फोट की घटना पर chattisgarh के उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने कहा कि घटना के तुरंत बाद प्रशासन बचाव और राहत कार्य में जुट गया था। आसपास के फायर ब्रिगेड और टीम बुलाई गई। लगातार प्रशासन मलबा हटाने का काम करता रहा। बारूद की फैक्ट्री है, इसलिए बहुत सावधानी से मलबा हटाने का काम हो रहा है। सेना के विशेषज्ञों को भी हमने बुलाया है। सरकार ने पहले ही जांच का निर्णय लिया है। जो भी दोषी पाए जाएंगे उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। कांग्रेस पार्टी बेमेतरा बारूद फैक्ट्री घटना पर राजनीति करने की कोशिश कर रही है।
अत्यंत दुर्भाग्यजनक घटना और बड़ी विस्फोट की घटना बेमेतरा जिला में बारूद फैक्ट्री में हुई है। घटना के तुरंत बाद प्रशासन बचाव और राहत काम में पूरी मुस्तैदी से लगी। आसपास के फायर ब्रिगेड और टीम भी बुलाई गई, एसडीआरएफ की टीम पहुंची, जिला प्रशासन के सभी अधिकारी, अन्य बड़े अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचकर बचाव और राहत काम में पूरी मुस्तैदी से लगे हैं। लगातार प्रशासन मलबे हटाने का काम कर रहे हैं। बारूद की फैक्ट्री है, इसलिए बहुत सावधानी से मलबा हटाने का काम हो रहा है कि कहीं पर एसिड हो, कहीं पर बारूद है, कहीं पर क्या है और घटना ना हो जाए। और सेना के विशेषज्ञों को भी हमने आग्रह करके बुलाया है, उनकी भी मदद ले रहे हैं। और सरकार ने पहले ही मजिस्ट्रियल इंक्वायरी का निर्णय किया है। मजिस्ट्रियल इंक्वायरी में जो भी तथ्य आएंगे, जो भी दोषी पाए जाएंगे, उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई कानून सम्मत होगी। इससे लोग निश्चिंत रहें और सरकार हर संभव पीड़ित परिवारों के साथ पूरी मजबूती से खड़ी है। पीड़ित परिवारों का जो दुख है, तकलीफ है, सरकार उनके साथ पूरी तरह से खड़ी है।